Hello guys, welcome back to our channel Complete Knowledge. ये हमारी सेकंड वीडियो है history की। तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारी पहली वीडियो नहीं देखी history की तो जाकर ज़रूर देखें। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आपको ऊपर आई बटन पे भी मिल जाएगी वो वीडियो। तो बिना किसी देरी के let's move on to our topic, seven different types of human, या सात अलग अलग प्रकार के मानव, या कह सकते हैं सात अलग अलग प्रजातियों के मानव। सभी मानव इस दुनिया में होमोसेपियंस से बिलोंग करते हैं। बिलोंग यानी संबंधित हैं, और होमोसेपियंस का मतलब होता है वाइस मैन। वाइस यानी समझदार या ज्ञानी। आज से लगभग दो लाख साल पहले अफ्रीका में होमोसेपियंस एमर्ज हुए थे। एमर्ज यानी प्रकट हुए थे। और ऐसा कहा जाता है कि छह दूसरे तरह के मानव की प्रजातियां भी एक साथ रहा करती थी, मगर चौबीस हजार साल पहले सिर्फ होमोसेपियंस ही थे जो इस धरती पर बचे। और उसके नौ हजार साल बाद होमोसेपियंस ने हर एक कॉन्टिनेंट पर रहना स्टार्ट कर दिया था सिवाय एंटार्क्टिका के। हमारी धरती पर टोटल सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं, जिसमें से एंटार्क्टिका भी एक है। तो अब हम बात करते हैं हमारी फर्स्ट स्पीसीज ऑफ ह्यूमन की, यानी होमोसेपियंस की। होमोसेपियंस होमोसेपियंस के अलावा बाकी छह दूसरी स्पीसीज वो सारी एक्सटिंक्ट हो गई थी क्लाइमेट चेंज के दौरान। एक्सटिंक्ट मतलब विलुप्त हो जाना, और सिर्फ होमोसेपियंस ही थे जो उस दौरान बचे थे। और क्योंकि उन्होंने साथ रहना सीख लिया था, हंटिंग सीख ली थी और खुद को इतना इवॉल्व कर लिया था, इवॉल्व यानी डेवलप कर लिया था कि वो अच्छे से उस क्लाइमेट चेंज का सामना कर पाए। हंटिंग के अलावा उन्होंने कुछ सर्टेन प्लांट्स को ग्रो करना सीख लिया था और एनिमल्स को पालना शुरू कर दिया था। साइंटिस्ट को कई ऐसे फॉसिल्स मिले हैं जो ये प्रूव करते हैं कि वो फॉसिल्स होमोसेपियंस के ही हैं। और जो सबसे पुराना जो अब तक का नोन फॉसिल जो उनको मिला है उसका नाम है हर्टो, जो इथोपिया में है। इथोपिया हमारा अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आता है। अब फॉसिल क्या होता है? फॉसिल को हिंदी में क्या कहते हैं? फॉसिल को हिंदी में कहते हैं जीवाश्म। जीवाश्म इसका मतलब यह होता है जो भी हजारों लाखों हजारों लाखों साल पहले कोई भी जानवर, ठीक है, जानवर जानवर पेड़ पौधे, कोई भी जीवित प्राणी जीवित प्राणी के अंग, ठीक है, जीवित प्राणी के अंग या फिर कोई भी निशान जो मिलते हैं वो फॉसिल कहलाते हैं। वैसे आपको पता ही है कि मॉडर्न ह्यूमन कैसे दिखते हैं, बट फिर भी मैंने रेफरेंस के दो फोटोज लिए हैं। एक है हमारे great socialist revolutionary Bhagat Singh, इसको छोटा कर, भगत सिंह। और दूसरी तरफ है हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी, सुषमा स्वराज जी और A P J Abdul Kalam. Atal Bihari Atal Bihari Vajpayee ji जो हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, ये तीन बार प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। फिर हमारी सुषमा स्वराज जी, सुषमा स्वराज ये भी हमारी फॉर्मर सी एम रह चुके हैं दिल्ली की और एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर रह चुके हैं। और ये हमारे ए पी जे अब्दुल कलाम जी हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके हैं। हर किसी को पता ही होगा इनके बारे में। इनके बारे में आगे डिस्कशन हम बाकी वीडियोस में करेंगे जो history की मॉडर्न history में आएगी। अब हम अपने सेकंड ह्यूमन स्पीसीज की बात करते हैं जिसका नाम है निएंडरथैलेंसिस। ये एक विलुप्त प्रजाति है जो सबसे ज़्यादा क्लोज है ह्यूमंस के, मतलब मॉडर्न ह्यूमंस के, हमारे होमोसेपियंस के। इसका सिर्फ point one two percent D N A ही डिफरेंट है ह्यूमन से, बाकी सारा डी एन ए सेम है। ऐसा माना जाता है कि ये आज से तीस हज़ार साल पहले से लेकर छः लाख साल पहले तक रहा करते थे यूरोप में, साउथ वेस्ट से लेकर सेंट्रल एशिया तक। इसको जूम कर लेते थोड़ा सा, यूरोप में या सेंट्रल एशिया, ठीक है, ये रहा हमारा सेंट्रल एशिया ये वाला पार्ट, यहाँ पे ये रहा करते थे। और जैसा कि मैंने बताया था हमारे अर्थ पर टोटल सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं। पहला है North America, North America, South America, Africa, Europe, Asia, Asia और ऑस्ट्रेलिया। ओके, थोड़ा सा रफ कर दूँ इसको, ये वाला पार्ट यहाँ पे, यहाँ पे ये वाला एरिया, ये ये हमारा इथोपिया, जहाँ पे हमें हेट्रो मिला था, जो फॉसिल था, मैंने आपको पहले बता चुका हूँ वीडियो में। हेट्रो फॉसिल हमें नाइनटीन नाइन्टी सेवन में मिला था इथियोपिया में, जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर आता है। अब हम बात करते हैं हमारी थर्ड स्पीसीज की, जो है होमोएरेक्टस।
जो हमारा Homo erectus. Homo erectus Pleistocene period में रहा करते थे, जिसका टाइमलाइन है वन पॉइंट नाइन मिलियन से लेकर one point four million. Homo erectus के जो पहला फॉसिल था वो जावा के अर्ली एटीन नाइन्टीज़ में मिला था। जावा जिसको हम इंडोनेशिया के नाम से जानते हैं। अब फॉसिल की स्टडी से ये प्रूव हो गया था कि होमो इरेक्टस के जो ओरिजिन था वो अफ्रीका में हुआ था और उसके बाद उन्होंने इंडिया, चाइना, जॉर्जिया जैसे देशों में जाकर रहना शुरू कर दिया था। जो अफ्रीका में फॉसिल्स मिले थे वो काफ़ी लार्ज बॉडी साइज फॉसिल्स थे। इंडोनेशिया, चाइना और जॉर्जिया में जो फॉसिल्स मिले थे वो काफ़ी छोटी बॉडी के फॉसिल्स थे, यानी उनके काफ़ी छोटे हाथ पैर हुआ करते थे जो चाइना, जॉर्जिया और इंडोनेशिया में मिले थे। अफ्रीकन फॉसिल्स जो थे उनके बड़े बड़े पैर हुआ करते थे, एलोंगेटेड लेग्स और छोटे आर्म्स हुआ करते थे। इसको मैं रफ कर देता हूँ पहले, हम यहाँ देख सकते हैं elongated legs and short arms, यानी जो अफ्रीका में फॉसिल्स पाए गए थे उनके पैर तो लंबे थे लेकिन हाथ जो थे छोटे थे। इसकी वजह से उन्हें पेड़ों पर चढ़ने में आसानी होती थी और वो काफ़ी तेज़ी से भाग सकते थे मॉडर्न ह्यूमन के कंपैरिजन में। अब हम चलते हैं हमारी फोर्थ स्पीसीज की तरफ, जिसका नाम है होमो फ्लोरेसिएंसिस। ये कुछ इस तरह के दिखते हैं। Homo floresiensis was believed to have lived from ninety five thousand to seventeen thousand years ago in Indonesia. ऐसा माना जाता है कि ये पिचानवे हज़ार साल से लेकर सत्रह हज़ार साल पहले इंडोनेशिया में रहते थे। They were quite small in size, around three point five feet with a tiny brain. ये काफ़ी छोटे हुआ करते थे, थ्री पॉइंट फाइव फीट के, और इनके दिमाग जो था वो काफ़ी छोटा हुआ करता था। अब हम चलते हैं हमारे फिफ्थ स्पीसीज की तरफ, जिसका नाम है Homo habilis. Homo habilis possess some ape like features such as long arms. इनके जो फीचर्स थे, जो बॉडी के कुछ पार्ट्स थे, वो एप की तरह थे। एप यानी बंदर या फिर हम चिंपैंजी कह सकते हैं। जैसे इनके लॉन्ग आर्म्स यानी हाथ लंबे हुआ करते थे और and a moderate prognathic face, और उनके जो फेस था वो मीडियम प्रोग्नेथिक टाइप का था। प्रोग्नेथिक मतलब होता है जो हमारा फेस का जो लोअर पार्ट होता है ये वाला, वो थोड़ा सा उभरा हुआ होना उभरा हुआ होता है, उसे प्रोग्नेथिक कहते हैं, prognathic face. They had a large brain, however they had a smaller face and teeth. इनके पास काफ़ी बड़ा दिमाग हुआ करता, मतलब इनके जो दिमाग थे वो काफ़ी बड़े थे साइज़ में, लेकिन उनका जो फेस था ओवरऑल वो छोटा था और उनके जो दांत थे, टीथ, वो भी छोटे हुआ करते थे।
अब हम चलते हैं हमारे सिक्स स्पीसीज की तरफ, जिसका नाम है Homo rudolfensis. Their physical build, weight and height is still unknown. उनकी जो फिजिकल बॉडी, वेट या हाइट है वो अब भी अननोन है। क्यों अननोन है? क्योंकि वेट क्योंकि जो उनका क्रैनियल फॉसिल है उसमें कमी है, यानी क्रैनियल फॉसिल रिसर्चर्स को इतने नहीं मिले कि वो एग्जैक्ट इनकी हाइट, वेट या फिर उनकी फिजिकल बॉडी या बिल्ड बता पाएँ। और क्रैनियल का मतलब होता है स्कल यानी खोपड़ी। जो खोपड़ी की ये जो पूरा पार्ट है फॉसिल, ये बहुत ही कम मिले हैं रिसर्चर्स को। अब हम हमारी लास्ट और सेवन्थ स्पीसीज के पास चलते हैं, जिसका नाम है Homo heidelbergensis. They had a large brain case with a flatter face than today's human. इनका जो ब्रेन था वो काफ़ी बड़ा था, लेकिन इनका जो फेस था मॉडर्न ह्यूमंस के कंपैरिजन में काफ़ी फ्लैट हुआ करता था। They were first human species to adapt the colder climate and to build their own shelters to live in. ये पहले ऐसी स्पीसीज थे जिन्होंने जो कोल्ड वेदर था, जो ठंडा वातावरण था, उसको अडॉप्ट कर लिया और उस कोल्ड वेदर से बचने के लिए इन्होंने खुद का घर बनाना स्टार्ट कर दिया था, या कह सकते हैं एक शेल्टर ढूंढना स्टार्ट कर दिया था। They were also widely known for their ability to hunt large animal. वह बड़े जानवर को मारने की क्षमता के लिए भी जाने जाते थे, which had not been seen in the human species before, जो कि ह्यूमन स्पीसीज जो जितनी भी थी उनमें नहीं देखा जाता था, क्योंकि वो ज़्यादातर छोटे जानवर को मारते थे, लेकिन जो ये थे ये हमेशा बड़े जानवरों का शिकार करते थे। तो ये थे हमारे seven different types of human. I hope you like the video. If yes, then please like and share this video and subscribe the channel, and don't forget to press the bell icon. Thank you for watching.